Hello friends, welcome my channel in zibs creation. ये देखिए, मैं आज ये cushion cover बनाने वाली हूँ। इस ये चिकन का कपड़ा है जो मेरे सूट से बच गया था और ये कुछ बनारसी कपड़ा है। ये इन दोनों को मैं मैचिंग करते हुए बनाने वाली हूँ। तो ये चिकन का कपड़ा है तो इसमें अगर मैं थोड़ा सा अगर लाइनिंग यूज़ कर लूँगी तो काफ़ी अच्छा बन जाएगा। अगर आप लाइनिंग नहीं लगाना चाहते आप इसको स्किप भी कर सकते हो। ये मैंने साथ में इसका लाइनिंग लिया है। लाइनिंग को मैं इस तरीके से यहाँ से चारों तरफ से स्टिच कर दूंगी। और इसका जो मेजरमेंट है, ये मेजरमेंट यहाँ से 14 और यहाँ से भी ये 14 इंच का है, यानी दोनों साइड से मैंने ये 14 इंच का लिया है। हम इसको यहाँ से चारों तरफ से इसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसको यहाँ से चारों तरफ से इसको स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद इसमें मैंने जो बनारसी जो हमें ये यूज़ करना था, मैं साथ में ये ले रही हूँ। इसकी जो मेजरमेंट है, मैं इसकी मेजरमेंट आपको बता देती हूँ। इसकी मेजरमेंट है ये सिक्स एंड हाफ इंच की, और यहाँ से जो इसका मेजरमेंट है मैं आपको डबल करके बता देती हूँ। ये यहाँ से इसका टोटल मेजरमेंट यहाँ से लेके देखिए करीब 24 इंच का है, यानी टोटल ये 48 इंच हो गया क्योंकि मैंने ये डबल कर रखा है इसको। और इस फैब्रिक को हम यहाँ से दोनों तरफ से इसको डबल फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से हम इसको यहाँ से डबल फोल्ड करेंगे, इस तरफ से पूरे में डबल फोल्ड कर देंगे और दूसरी तरफ भी हम इस तरीके से वन फोल्ड और यहाँ से इस तरीके से सेकंड फोल्ड करते हुए पूरे में फोल्ड कर लेंगे। देखिए, मैंने इसमें यहाँ से ये इसको ये फोल्ड कर लिया है, ये दोनों तरफ से फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ से इसको सेंटर में इस तरीके से आप यहाँ पर एक लाइनिंग बना लिए। मैं इसको यहाँ से प्रेस करके इसको सेट कर लिया है, यानी देखिए मेरी यहाँ पर ये लाइन बन चुकी है, तो यानी ये सेंटर का निशान बन गया है। यहाँ से सेंटर से करते हुए मैं यहाँ से इस पूरे में यहाँ से इसको इस तरीके से यहाँ भी सेंटर पर निशान लगा लूंगी, इस वाले में भी, और इसको यहाँ पर सेंटर में रखते हुए मैं यहाँ पर इसको पूरे में इस तरीके से फ्रिल बना दूंगी। इस तरीके से हम इसमें प्लीट्स डालते रहने यहाँ पर इस तरीके से मैं पूरे में यहाँ से इस तरीके से करते करते मैं पूरे में यहाँ तक लंबाई में भी इसमें प्लीट्स डाल लूंगी। ये देखिए, मैंने इसमें यहाँ पर ये प्लीट्स डाल ली है। ये पूरे में देखिए इस तरीके से यहाँ तक ऊपर तक पूरे में डाल ली है इसमें। अब हमें प्लीट्स लगाने के बाद मैंने एक फैब्रिक लिया। आप चाहो प्लेन फैब्रिक भी ले सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर इसी सूट की मेरे यहाँ पर बॉर्डर बची हुई थी, मैं उसी बॉर्डर का यूज़ करते हुए इस तरीके से फोल्ड करते हुए मैं इसको दोनों तरफ से स्टिच कर लूँगी। और स्टिच करने के बाद साथ साथ मैंने एक फैब्रिक लिया है पीछे की साइड जॉइंट करने के लिए। तो मैंने यहाँ से इसकी जो लेंथ है 9 इंच और इधर से जो लेंथ है इसकी 14 इंच की है। अब हमें एक फैब्रिक और लेना है जिसका मेजरमेंट यहाँ से भी 14 इंच है और यहाँ से इसका जो मेजरमेंट है विथ की साइड से इसका 7 इंच है। इन दोनों साइड्स को मैंने इसमें लाइनिंग यूज़ कर ली है साथ साथ में इनकी भी, और लेंथ की साइड से मैं इस तरीके से इसको डबल फोल्ड कर लूँगी। डबल फोल्ड करते हुए मैं इसको स्टिच कर लूँगी और दूसरे वाले पार्ट में भी इसको डबल फोल्ड करते हुए मैं इसको स्टिच कर लूँगी।
देखिए मैंने यहाँ पर ये स्ट्रिप लगा ली है, साथ साथ में मैंने इनको डबल फोल्ड भी कर लिया है। अब इन पार्ट्स को मैं cushion को cover को इस तरीके से रखूँगी, उसके ऊपर एक पार्ट को यहाँ रखूँगी और दूसरे वाले पार्ट को उसी के ऊपर मैं बिल्कुल इसको स्क्वायर पीस को सेट करते हुए बराबर रखते हुए मैं इसको चारों तरफ से इसको स्टिच कर लूँगी। ये मैंने इसको स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद हम इसको सीधा कर लेंगे, सारे कॉर्नर्स को हम अच्छे से निकाल लेंगे। देखिए ये cushion बन के हमारा रेडी हो चुका है। आप यहाँ पर चाहो तो कोई बटन स्टोन वगैरह उसको भी आप डेकोरेट कर सकते हो। अब इसके बाद देखिए मैं आपको cushion डाल के दिखाती हूँ। cushion डालने के बाद देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का वीडियो कैसा लगा।